ये Akashvani दिल्ली है। लीजिए सुनिए विशेष चर्चा राम कथा में मानवीय मूल्य। प्रतिभागी हैं चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय मेरठ में हिंदी विभाग के अध्यक्ष प्रोफेसर नवीन चंद्र लोहानी, दिल्ली विश्वविद्यालय के श्रीराम कॉलेज ऑफ कॉमर्स में हिंदी के विभागाध्यक्ष प्रोफेसर रवि शर्मा मधुप और पूर्व प्राचार्य और संस्कृतविद डॉक्टर देवकीनंदन शर्मा। चर्चा का संचालन कर रहे हैं हिन्दी अकादमी दिल्ली के उप-सचिव श्री ऋषि कुमार शर्मा।
जैसा कि हम सभी जानते हैं कि मानवीय मूल्य मानव जीवन, व्यक्ति और समाज के लिए बहुत आवश्यक होते हैं। मानवीय मूल्यों के बिना जीवन नहीं और जीवन के बिना मानवीय मूल्यों का कोई अस्तित्व नहीं है। आदर्श व्यक्ति मानवीय मूल्यों को इसलिए अपनाता है ताकि उसकी व समाज की जीवन यात्रा सकुशल पूर्ण होती रहे। यदि प्रथम दृष्टया हम देखें तो लगता है कि रिश्तों और संबंधों में सामंजस्य स्थापित करने के लिए मानवीय मूल्यों की बहुत अधिक उपयोगिता और महत्व है। रामायण, रामचरितमानस, रामकथा कहें, ये विश्व का एकमात्र ग्रंथ है जो मानवीय मूल्यों के उदाहरणों से परिपूर्ण है। रामकथा में बताया गया है कि समाज का नायक यानी आदर्श पुरुष कैसा हो, पिता कैसा हो, माता कैसी हो, पत्नी कैसी हो, मित्र कैसा हो, सेवक कैसा हो, या और भी बहुत सारे इसमें पात्र हैं जिनके बारे में हम ये सोचते हैं कि ये सब आदर्श हैं। बल्कि राम जी ने तो जीवन में जो कुछ किया मर्यादा पुरुषोत्तम के रूप में, वो दूसरों की भलाई के लिए किया। सबसे पहले मैं डॉक्टर रवि शर्मा जी से जानना चाहूँगा कि समाज को व्यक्ति के बीच जो पनपने वाली सामाजिक संबंध हैं, उन संबंधों को रामकथा में बहुत अच्छी तरह से परिभाषित किया गया है। साथ में एक आदर्श समाज की जो व्यवस्था है उसको भी बहुत अच्छी तरह से उसमें दिखाया गया है। कदाचित मैं मानता हूँ यदि अच्छा समाज का निर्माण होता है तो सभी के लिए अच्छे वातावरण की स्थिति पैदा होती है। तो आपने रामायण को लेकर बहुत सारे चरित्रों का भी आपने अभिनय किया है, कैसे आपको लगता है कि रामायण मानवीय मूल्यों की संवाहिका है?
देखिए, ऐसा है कि मानवीय मूल्य हैं क्या, अगर हम इस पर विचार करते हैं तो मानव मूल्य ऐसे मूल्य हैं जो मनुष्य को मनुष्य बनाते हैं।
बिल्कुल।
वास्तव में तो सभी लोग देखा जाए तो पशु ही होते हैं, और उस पशु को मानव बनाने के लिए जो भी प्रयास हजारों वर्षों में हमारे ऋषि मुनियों ने किए और उस पशु तुल्य प्राणी को इस रूप में लेकर के आए, वे सब मानव मूल्य हैं।
बिल्कुल सही कहा आपने। जी।
तो जो भी ऐसी प्रवृत्तियां हैं जो समाज के हित की नहीं हैं, उनसे बचना है।
जी।
और उनसे बचकर के कैसे हम एक ही समाज के भीतर अलग अलग धाराओं के अलग अलग विचारों के अलग अलग भावों के अलग अलग कार्यों का निर्वहन करने वाले लोगों को साथ लेकर चलते हैं, सबको सम्मान देते हैं, सबके महत्व को स्वीकार करते हैं। मुझे लगता है कि समाज को जोड़ने के लिए एक अनिवार्य बात है, जिसका विविध पात्रों के माध्यम से हमें रामकथा संकेत देती है। और राजा और प्रजा, ये जो संबंध है, इसका जो आदर्श रूप है, वह रामकथा में ही मिलता है और दुनिया में कहीं नहीं मिलता।
सही कहा आपने बिल्कुल।
और जो सत्ता को लेकर के विश्व में हम देखते हैं, युद्ध होते रहते हैं, मार काट होती है, भाई भाई को मार देता है, पुत्र पिता को मार देता है, कैद कर लेता है, ऐसे ऐसे जहाँ हम देखते हैं, वहाँ दूसरी ओर एक ऐसे आदर्श हैं जिनको मिलने वाला था राज्य, और वे उस राज्य को पाकर भी निष्प्रिय भाव से थे, और जब पता चला कि राज्य नहीं मिल रहा है, तब भी उनके मन में किसी प्रकार का विक्षोभ नहीं हुआ, किसी प्रकार का उन्होंने आप कहें कि विरोध नहीं किया, और उन्होंने सहर्ष स्वीकार किया कि पिता की आज्ञा, माता की तरफ से आदेश, यही शिरोधार्य है। और वे
हाँ, यानी यानी कि हम कह सकते हैं कि समाज में जो मानवीय मूल्य थे या संस्कार थे वो इतने अच्छे थे कि उन्होंने उसकी जो अच्छे पक्ष को देखा।
अच्छे पक्ष को देखा और उन्होंने सत्ता का मोह नहीं रखा कहीं भी,
हाँ हाँ। जी जी जी।
जैसे अब इसमें मैं जोड़ना चाह रहा हूँ कि जैसे
और उस सत्ता को भी त्याग के चल दिए।
जी डॉक्टर लोहानी जी जी।
जी।
राम ने कहा कि भरतई होई न राजमद, विधि हरि हर पद पाए, कबहू की कांजी सीकरनी, क्षीर सिंधु बिनसाए।
हम्म। जी जी जी। हम्म। जी।
भरत के प्रति जब उनके मन में ये धारणा विकसित करने की कोशिश होती है कि भरत आ रहा है, संग युद्ध करेगा, सेना के साथ आ रहा है, तो वो कहते हैं कि भरत के लिए तो ये राज्य बहुत छोटी चीज़ है, वो तो राज्य उसके लिए ऐसा ही है जैसे समुद्र में एक बूंद दही का है।
हम्म हम्म।
तो ये दूध के समुद्र में अगर दही पड़ भी जाएगा तो क्या फटेगा, वो खराब होगा नहीं होगा।
हाँ हाँ।
तो इतना विश्वास भाई का भाई के प्रति, उस भाई के प्रति जिसको उनके सामने एक प्रतिद्वंदी की तरह खड़ा करने की कोशिश की जाती है। तो जो डॉक्टर साहब प्रसंग कह रहे थे, मुझे लगा इस प्रसंग में ये कविता संदर्भ देती है कि कितना बड़ा प्रेम है एक भाई का दूसरे भाई के प्रति।
हाँ।
जी सर।
और
डॉक्टर साहब ने जैसे बताया भाई के बारे में तो एक प्रसंग बड़ा अच्छा आता है कि कुंभकर्ण को जब ये पता चला कि युद्ध होने वाला है तो रावण उनके पास गया और रावण ने उनको जगाया कि युद्ध होने वाला है और उन्होंने पूछा कि किसके साथ युद्ध है?
जी। हम्म। हम्म।
बोला श्री राम के साथ युद्ध है। तो उनका संवाद आप कभी सुनिएगा, इतना मार्मिक संवाद है भाई भाई के प्रति प्रेम का।
जी।
उन्होंने विभीषण को भी समझाया कि विभीषण हमारा भाई कितना भी गलत सही,
हम्म।
हम्म हम्म।
लेकिन हमें उनका साथ देना चाहिए।
बहुत बड़ी बात है।
और उसके लिए उदाहरण दिया वहां पर कि आप बताइए विभीषण, यदि हमारा एक हाथ गल जाए, सड़ जाए, खराब हो जाए, क्या हम उस हाथ को काट देते हैं? नहीं, उसका इलाज करते हैं।
हम्म हम्म। जी।
हमको अपने बड़े भाई को बैठ के सबको समझाना चाहिए था, बहुत प्रयास करना चाहिए था, लेकिन हमको साथ अपने भाई का ही देना चाहिए था।
जी, तो इसलिए जो ये
ये मानवीय मूल्य जो है ना,
और
भाई वाला प्रसंग आपने फिर कहा तो मुझे लग रहा है जैसे भरत पर ही दूसरा उदाहरण है।
हाँ हाँ। हाँ।
भाई भगति भरत आचरनु, कहत सुनत दुख दूषण हरनु,
हाँ बिल्कुल सही बात है।
हाँ।
जो किछु कहब थोर सकी होई, राम बंधु अस काहे न होई।
हाँ।
तो राम के बंधु को तो ऐसा होना ही है कि वो एक तरह से भाई भगति का उदाहरण है कि भाई का भाई के प्रति कैसा व्यवहार होना चाहिए।
जी जी। सही बात है बिल्कुल। हाँ हाँ।
तो दूसरे भाइयों के भी जो आप उदाहरण दे रहे हैं, दूसरे पक्ष का भी जो आप उदाहरण दे रहे हैं, तो रामकथा के प्रसंग में जितने भी भाइयों के रिश्ते आए हैं, संबंध आए हैं, उनमें हमको अलग अलग छवियां मिलती हैं। तो एक छवि ये भी है।
और मुझे मुझे तो ऐसा लगता है डॉक्टर साहब कि वो जो उदाहरण है रामकथा में, वो एक आज की स्थिति में भी यदि वो उदाहरण लोग अपने ध्यान में रखते हैं
जी। हम्म।
बिल्कुल।
तो भाइयों के संबंध बड़े मधुर रहते हैं। और मुझे लगता है राम कथा का शायद यही
मधुर रहती है।
शायद यही सबसे है।
मानवीय पक्ष, यही उद्देश्य है। आप मानते हैं डॉक्टर साहब?
बिल्कुल बिल्कुल यही है।
हम्म।
और मैंने तो बाली का पात्र भी रामलीला में किया है।
जी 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 जी।
तो बाली राम से पूछते हैं कि आपने मुझे मारा, मेरा दोष तो बताओ, मैंने किया क्या था आपका, मैंने क्या बिगाड़ा मैंने आपका, आपने मुझ पर क्यों ये किया?
हाँ। हाँ हाँ। हम्म।
तो बड़ा अच्छा प्रसंग तुलसीदास इसमें बताते हैं।
हम्म।
अनुज वधु भगनी सुत नारी, सुनु सठ कन्या सम ए चारी, इन्हें कुदृष्टि बिलोकई जोई, ताई बधे कछु पाप न होई।
जी जी जी। हाँ। सम चारी हाँ। हाँ।
कि तुमने जो कार्य किया है वो कार्य अनुचित है।
बिल्कुल।
छोटे भाई की जो पत्नी है वो कन्या सम होनी चाहिए, उसके प्रति आपकी दृष्टि निर्मल होनी चाहिए।
हाँ हाँ। बिल्कुल।
तो समाज को कितना बड़ा संदेश है।
हाँ।
तो स्त्री को जो महत्व देने की बात है, परिवार में सम्मान देने की बात है, वो भी इसमें कहीं ना कहीं शामिल है।
है ना? जी डॉक्टर साहब देवकीनंदन शर्मा जी, इससे मैं जानना चाहूँगा कि जो इस तरह की जो मानवीय मूल्य हैं, जिसे कहना चाहिए बहुत सूक्ष्म होते हैं, लेकिन उनका संदेश बड़ा दूर तक जाता है।
जी। बिल्कुल बहुत दूर तक जाता है। राम की कथा का जो मर्म है वो भाई भाई के रिलेशन में तो है, उसके अलावा जो अन्य संबंध है हमारे उनमें भी परिलक्षित होता है।
हाँ। जी। जी।
राम का जो वनगमन का प्रसंग राम कथा में है उसे हम एक कष्टकारक प्रसंग के रूप में देखते थे, लेकिन वास्तव में उसका जो लक्ष्य है वो कष्टकारक नहीं है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसका जो परिणाम हमारे सामने आता है, राम अयोध्या को छोड़ करके वन यात्रा में जाते हैं और वहाँ जो वनवासी समाज है उनसे जो उनके सरोकार आ, हमारे सामने आते हैं, केवट से मित्रता होती है उनकी, उसका प्रसंग है।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म
बाद में शबरी का प्रसंग आता है, बाली सुग्रीव आदि सब ये लोग आते हैं।
हम्म।
उनके माध्यम से एक समाज का जो ताना बाना है, समाज के जो रिश्ते हैं वो हमारे सामने प्रखर होते हैं और स्पष्ट हो जाते हैं कि किस प्रकार से एक व्यक्ति अपना देश छोड़ करके दूसरे देश में जाता है और वहां जाकर के एक अभियान के तहत किस प्रकार के रावण का वध आसान नहीं था, बहुत कष्ट मतलब मुश्किल था, असंभव सा ही था, लेकिन राम उसे संभव बनाते।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। मुश्किल था हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म। हम्म हम्म
वो जिस सूझबूझ के साथ वहाँ के समाज के साथ अपने संबंध बनाते हैं, उनसे ताना बाना करते हैं, हनुमान से उनका मतलब एक भक्ति का भाव और समर्पण का भाव आता है और बहुत सूझबूझ के साथ जो हमारे सामने सारा का सारा समीकरण आता है वो आज के समाज के लिए बहुत बड़ा मार्गदर्शक तत्व है।
हम्म। हाँ। जी जी। हम्म। हम्म।
आज उसकी बेहद आवश्यकता है समाज के बिखराव को रोकने के लिए और परिवारों के बिखराव को रोकने के लिए।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म मुझे लगता है डॉक्टर लोहानी साहब कि जो पूरे देश में जो मर्यादा पुरुषोत्तम राम हैं, इनको लेकर या अन्य पात्र जो हैं हमारे, सीता जी हैं या उर्मिला है या भरत है या विभीषण है, सबको लेकर हमारे परिवारों में आज भी यदि कोई घटना होती है तो उन पात्रों का ज़िक्र होता है।
बिल्कुल।
जी।
ये यूँ ही नहीं होता।
जी।
समाज में एक स्थापित हुआ और चाहे वो रामलीलाओं के माध्यम से हुआ, चाहे वो पुस्तक के माध्यम से हुआ। अभी मैं देख रहा था कि उसकी बत्तीस लाख प्रतियाँ राम कथा रामायण और
हम्म। रामचरितमानस।
से भी किया है।
की बिकी हैं, क्योंकि राम कथा के अंतर भी अंतर कथाएँ हैं,
बहुत सी हैं।
जी सर, तो इसीलिए जैसे अब आप ये प्रसंग जोड़ रहे थे तो रामायण या रामकथा का संदर्भ इसलिए आया कि रामायण सुर तरु की काया, दुख भय दूर निकट जो आया।
है ना? जी हाँ। हम्म
अब वो रामकथा के तरह तरह के प्रसंग हैं फिर उसमें।
हम्म हम्म हम्म।
हम जब तुलसी को सुनते हैं, वो कहते हैं बंदौ गुरुपद पद्म परागा, सुरुचि सुबास सरस अनुरागा।
जी बिल्कुल सही हाँ। हम्म हम्म।
तो अब ये गुरु की जो प्रतिष्ठा है हमारे यहाँ, उसको किस रूप में उन्होंने कहा?
हाँ हाँ। हाँ।
या फिर हम लोग जब राम कथा में सबरी को देखते हैं, केवट को देखते हैं,
कौन है आप?
हम माता शबरी के पास जाना चाहते हैं। आप कृपया हमें इनकी कुटिया तक पहुँचा देंगी?
माता सबरी के पास। लेकिन आप है कौन?
मैं राम और ये मेरा छोटा भाई लक्ष्मण।
राम, लक्ष्मण। आप आ गए प्रभु। आप आ गए सबरी की कुटिया में। मैं छठमती आपको पहचान नहीं पाई प्रभु। मुझे क्षमा कर दो प्रभु। प्रभु, मुझे क्षमा कर देना प्रभु। मैं जड़मती आपको पहचान नहीं पाई। हे दया निधान दयालु है। आइए मेरे प्रभु, आइए। प्रभु, आपको भूख लगी होगी ना?
हाँ।
मैं फल लेकर आती हूँ। फल फल लेकर आती हूँ प्रभु। अभी लाई। बरसों से प्रतिदिन आपके लिए मैं मीठे मीठे बेर लेकर आती हूँ प्रभु। बरसों से खाइए, बहुत मीठे हैं। मैंने चक चक कर रखे हैं।
इतने वर्षों बाद ऐसा लगा जैसे माता कौशल्या अपने हाथ से खिला रही हो।
उन पात्रों को देखते हैं जो किसी तरह से उपेक्षित थे, तो उनको राम जिस तरह गले लगा रहे हैं, जिस तरह उनसे संपर्क रखते हैं, जिस तरह उनसे संबंध बनाते हैं और जिस रूप में रामकथा में वो बराबर के पात्र बन करके उभर के आते हैं। अब हम आगे आकर के देखते हैं, साकेत लिखा मैथिली शरण गुप्त ने, उन महिला पात्रों की चर्चा की जो उपेक्षित किसी रूप में रामकथा में, तो वो सारी रामकथा की वो महिला पात्र या वो जो विशिष्ट चरित्र थे उनको भी हम समझ पाते हैं कि उनका भी अपना अपना महत्व है।
जी हाँ।
जैसे मांडवी है, श्रुतिकीर्ति है, मंदोदरी है, सुलोचना है, वे सब महिला पात्रों को लेके भी फिर हमारे बीच में नई तरह की चर्चा आई।
हम्म श्रुति कीर्ति हाँ हाँ हम्म। हाँ हाँ।
तो रामकथा की ये सारे प्रसंग जो समाज को, अलग अलग वर्ग को, अलग अलग क्षेत्र को, अलग अलग जातियों को, अलग अलग वर्णों को, वर्गों को जोड़ने की कथा है एक तरीके से, जिसे हम कहते हैं रामकथा समन्वय की कथा है, इसलिए कि सभी लोगों के बीच में कहीं ना कहीं वो समन्वय स्थापित करती है।
समय।
तो मैं तो बल्कि उस रूप में भी देखता हूँ, जैसे रामकथा में एक अंश जहाँ पर आता है समुद्र के संदर्भ में ना, राम ने जब कहा भय बिन होत न प्रीति, तो कई बार ये भी लगता है कि राम मनुष्य के रूप में आचरण कर रहे हैं तो उनको ये भी पक्ष दिखाना जरूरी था।
बिल्कुल ठीक कहा आपने। बिल्कुल।
था।
हम्म।
अगर शायद वो ये पक्ष नहीं दिखाते तो हमको ये लगता है कि ये तो हमेशा उदारता की प्रतिमूर्ति है।
है।
तो विनय न मानती जलधि जड़ गए तीन दिन बीती, बोले राम सकोप तब भय बिन होत न प्रीति।
दिन
तो भय के बिना प्रीति नहीं होती। उन्होंने ये भी बताया कि जब अगर आपको लगता है किसी दिन की धनुर्धारी बनना पड़ेगा, आपको लगता है किसी दिन रावण के सामने खड़ा होना पड़ेगा, तो उसकी भूमिका में वो सारी चीज़ें जोड़ते हैं। तो ये बड़ा प्रसंग है एक तरह से।
बिल्कुल आपने ठीक कहा। नहीं वो परीक्षा थी।
जी।
उन्होंने पहले अनुनय विनय किया है ना कि भाई कुछ समस्याएँ ऐसी होती हैं जो अनुनय से मान जाती हैं
उन्होंने भी नहीं हम्म।
मान जाए।
समस्या का समाधान निकल जाता है लेकिन नहीं निकल रहा है और आप ठीक हो तब वो क्रोधित हुए।
हम्म।
तो डॉक्टर रवि मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि वर्तमान स्थिति में राम कथा के जो मानवीय मूल्य हैं या नैतिक बातें हैं बहुत छोटा सा अंतर है दोनों चीज़ में उसको आप किस परिप्रेक्ष्य में देखते हैं?
देखिए आज के इस दौर में कई स्तरों पर विघटन हो रहा है हमारे समाज में।
जी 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 जी।
और उस विघटन को रोकने का एकमात्र तरीका एकमात्र माध्यम रामकथा के प्रसंग हैं उनके पात्र हैं।
हम्म हम्म हम्म
तो इन सब के लिए अगर हम आदर्श देखने जाते हैं तो वह आदर्श आज भी हमें रामकथा से मिलते हैं।
हम्म।
जे न मित्र होई दुखी दुखारी तिन्ही बिलोकत पातक भारी।
हाँ हाँ हाँ। हाँ।
तो मित्र तो वही है जो मित्र के दुख में दुखी हो।
दुखी हो सही बात।
और अगर हम बात करते हैं आज हम आईएएस और नेता और उन सब की चर्चाएँ भी देखते हैं समाज में तो बड़ी बढ़िया बात कही है सचिव वैद्य गुरु तीन जो प्रिय बोलई भय आस राज धर्म तन तीन को हो ही बेगही नाश।
हम्म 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 हम्म। कितनी बड़ी बात है ना।
इसके अंदर बहुत चीज़ें समाहित हो जाती हैं है ना?
हाँ बिल्कुल सही कहा आपने है ना। हम्म।
सचिव का धर्म बता दिया वैद्य का धर्म बता दिया गुरु का धर्म बता दिया।
गुरु का धर्म बता दिया।
इन तीन पर ही समाज टिका हुआ अगर सही सलाह दे रहे हैं है ना बिना किसी भय के बिना किसी लोभ के तो निश्चित रूप से समाज सही चलेगा हमारा।
जी हाँ।
मुझे तो लगता है कि तीनों ही जीवन दान देते हैं है ना?
जीवन दान देते समाज को परिवार को शरीर को तो तीनों का महत्व सिद्ध किया है और तीनों को ये बताया कि आपका धर्म क्या है।
अपनी सलाहों से हाँ। हम्म। हम्म हम्म।
आपने भयभीत नहीं होना आपने लोभ में नहीं आना किसी तरह का आकर्षण नहीं पाला।
हाँ। हम्म।
अगर इसको ही हम अपना लेते हैं तो कितनी बड़ी बात हो जाती है।
हम्म हम्म।
और दूसरी बात है परहित सरिस धर्म नहीं भाई पर पीड़ा सम नहीं अधमाई।
हम्म हम्म हम्म। धर्म में जी।
मैं कहता हूँ कि ये एक ऐसा कथन है जिसमें सब कुछ समाहित है। पाप पुण्य सब इसी में आ गया है।
राजकाज के मूल्य हों या विपक्ष के या व्यक्तिगत हों या सामूहिक मूल्य हों जीवन के मूल्य जो हैं उन सभी के दर्शन इसमें होते हैं।
जी जी।
जी हाँ।
सबके दर्शन है।
सभी को अपनी मर्यादाओं का पालन करना कैसे चाहिए?
हाँ।
डॉक्टर लोहानी इसके ऊपर मैं आपका जानना चाहूँगा आप कैसे इसको समझते हैं?
जैसे अभी प्रसंग आया था कि है क्या राम काज असल में, जब हनुमान कहेंगे कि राम काज कीन्हे बिनु मोहि कहाँ विश्राम।
जी। हम्म हम्म। विश्राम हाँ।
अब ये विश्राम दशा तक जाने के लिए पहले राम काज करना है। राम काज है क्या असल में?
हाँ हाँ।
क्या हम ये मानकर चल रहे हैं कि केवल हम कह दें और करें कुछ नहीं, और जो करें वो अप्रसन्नता या प्रसन्नता को व्यक्त करता हो जो आपके जीवन के वास्तविक मूल्यों को दर्शाता है।
हम्म। हम्म हम्म।
तो रामकथा के जितने भी प्रसंग हैं उनसे हम ये सीख सकते हैं कि आपको अलग-अलग स्थिति में, भाई के रूप में, पिता के रूप में, राजा के रूप में, मित्र के रूप में, पुत्र के रूप में, पति के रूप में आपकी भूमिका क्या-क्या है और आपने उस समय कैसा आचरण किया। अगर विपरीत स्थिति है तो आप रावण के सामने भी अपने भाई को, लक्ष्मण को कैसे भेजते हैं कि उनसे आप दीक्षा प्राप्त करें। एक मित्र है उससे हम कहते हैं दीक्षा प्राप्त करो, लेकिन एक शत्रु से भी दीक्षा प्राप्त कर सकते हैं और करते ही नहीं है, बल्कि उसके लिए वो जिद करते हैं कि नहीं आपको जाना चाहिए और आपका जीवन उससे बेहतर हो सकता है।
हम्म।
तो रामकथा के ये सारे प्रसंग हमको जीवन के अलग-अलग हिस्सों में प्रभाव छोड़ते हैं, अगर वास्तव में हम रामकाज के संदर्भ में रामकाज कहते हैं तो।
हम्म हम्म।
लेकिन ये जरूर है कि हम पूरा जो रामकथा में मानवीय मूल्यों की चर्चा कर रहे हैं, इसका मतलब है मनुष्य के मन के जितने भी पक्ष विपक्ष हैं उन सबको रामकथा में किसी न किसी रूप में देखते हैं। जैसे हमें अगर उर्मिला दिखाई दे रही है, एक महिला पात्र जो अपने जीवन को उत्सर्ग करने को तैयार है, तो एक मांडवी भी दिख रही है हमको। लेकिन विपरीत पात्रों में अगर हम देखते हैं तो हमको कैकेयी भी दिख रही है जो इसी पक्ष में है, जो राम के परिवार के हिस्से में कहीं ना कहीं थी। तो इसका मतलब आचरण के पक्ष आपके बदल जाते हैं अगर आपके व्यवहार में वो चीज़ें नहीं हैं। या फिर अगर हम जंगल में रहते हुए राम के सामने जाने वाली जो राक्षसी पात्र हैं उनको भी देखते हैं तो उनके लिए अपनी स्वार्थ सिद्धि एक तरह की चीज़ें हैं। लेकिन जब रावण के यहाँ महिला पात्रों को देखते हैं, सुलोचना को, मंदोदरी को, वो रावण को सीख देते रहते हैं कि कैसे अपने जीवन सुधारना चाहिए।
बिल्कुल सही कहा हाँ हाँ हाँ।
तो एक तरह से हर परिवार में हर तरह का व्यक्ति, हर आचरण का व्यक्ति है, हम उससे क्या बेहतर सीख सकते हैं रामकथा में हम जान सकते
मुझे लगता है डॉक्टर देवकीनंदन शर्मा जी कि राम कथा से जो निकले मानवीय मूल्य हैं ये शाश्वत हैं।
हैं। जी।
जी हाँ।
जो आज से 2000 वर्ष पहले भी थे,
बिल्कुल।
और भी है।
आज भी हैं और मुझे लगता है आगे भी रहेंगे।
जी हाँ, बिल्कुल।
तो मैं ये जानना चाहता हूँ आपसे कि ये मानवीय जो मूल्य हैं या नीति निर्देशक तत्व हैं, ये किस तरह से हमारे युवाओं में स्थापित हो, आगे जाएं।
जी।
देखिए, आपने बिल्कुल सही कहा, हरि अनंत हरि कथा अनंता।
कथा अनंत।
इस वाक्य में ही राम कथा का पूरा मर्म, उसका प्रसार सब कुछ निहित है।
हम्म। जी जी। हम्म
छोटे छोटे प्रसंग राम कथा के इतने मार्मिक हैं, इतने हृदय स्पर्शी हैं कि उनको देख करके हम दंग रह जाते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक छोटी सी बात प्रसंग मुझे ध्यान आ रहा है, जिस समय राम का विवाह होता है और सारे भाई अयोध्या आ जाते हैं, सब वैवाहिक व्यस्तताओं के बाद शांतिपूर्वक कौशल्या और दशरथ जब बैठते हैं रात्रि में, तो कौशल्या से दशरथ कहते हैं कि महारानी, अब तुम्हारा विशेष दायित्व निर्वहन का समय आ गया है।
जी जी। हम्म। जी। जी।
चार बहुएं घर में आई हैं, बेटियां हैं।
हम्म।
उस समय जो वहां पर तुलसी ने दशरथ के माध्यम से कहलवाया है वो वाक्य विश्व में अद्भुत अनूठा है और आज उसकी आवश्यकता है।
हम्म। हम्म।
दशरथ कहते हैं कौशल्या से कि ये जो बधुएँ आई हैं तुम्हारी, ये बहुएँ आँखें हमारी, नेत्र हैं और तुमको उनकी पलक बन करके रहना है।
हम्म। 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 हम्म।
वाह,
सास बहू का ये जो मार्मिक रिश्ता है
अद्भुत।
जी हाँ हाँ।
ये अद्भुत है और इसका अनुसरण अनुपालन अगर हो तो शायद समाज में बहुत सारी समस्याएँ और सामाजिक समरसता स्थापित हो सकती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक और छोटी सी बात कहना चाहूँगा मैं, राम जिस समय रावण का वध कर देते हैं और लंका विजय हो जाती है, राम अगर चाहते तो लंका का राज्य ग्रहण कर सकते थे, लेकिन नहीं, क्योंकि उन्हें अपनी जन्मभूमि से प्यार था, इसलिए उन्होंने लंका में राज्य करना उचित नहीं समझा।
हम्म। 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 ग्रहण कर सकते थे। हम्म। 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 हम्म।
वो अपनी जन्मपुरी मतलब जन्म स्थान पर जन्मस्थली अवधपुरी लौट के जाते हैं।
हम्म।
तो जन्मभूमि हमारी स्वर्ग से भी महान है। इससे बड़ा और उदाहरण उदात्त पक्ष नहीं हो सकता इस प्रसंग का।
हम्म। हम्म। हम्म।
वास्तव में सुर सरिसम कीरति भणति भूत भल सोई, सुर सरिसम सब हित कर हुई।
हाँ बिल्कुल सर हाँ।
हितकर
हाँ।
ये राम कथा जो है वो पावनी है, मार्गदर्शिका है।
हाँ हाँ। हाँ हम्म।
और मैं बार बार इस बात को दोहराना चाहूँगा, फादर कामिल बुल्के बेजियम जैसे व्यक्ति ने यहाँ आकर के रामकथा पर प्रसंग किया और
हम्म। बिल्कुल सही कहा।
पूरा
हाँ
शोध किया और पीएचडी
शोध
शोध किया उन्होंने कलकत्ता विश्वविद्यालय में हाँ।
प्राप्त की। और आज विश्व के अगर हम एनालिसिस करें बैठ करके तो विश्व के ना जाने कितनी भाषाओं में कितने सारे विद्वानों ने उसका अनुवाद किया है, अपने अपने तरह से उसके प्रसंगों को जोड़ा है, लेकिन रामकथा की मूल भावना अक्षय है, अमिट है और शाश्वत है।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म हम्म। शाश्वत है। अच्छा डॉक्टर रवि राम कथा के बहुत सारे अनछुए पहलू हैं राम कथा में जो हमें ये बताते हैं कि सही मानवीय मूल्य ये था उसकी परिभाषा चाहे कोई कोई भी लगाए। तो कुछ ऐसा कुछ आप हमें बताइए कि ऐसे कुछ प्रसंग हो या पात्र हो जो विशेष महत्व रखता हो और
देखिए, मैं जब इन पात्रों की ओर जाता हूँ तो मैं देखता हूँ कि एक पात्र है जटायु।
हाँ।
हम्म, बिल्कुल।
जटायु गिद्धराज हैं, पक्षी हैं, लेकिन उनके भाव क्या हैं?
हम्म।
वे अपनी सीमाओं को समझते हुए भी एक स्त्री की रक्षा के लिए उस आक्रांता को जो पता है कि बहुत शस्त्रधारी है, दुर्दांत है, उसके सामने खड़े होते हैं पूरी मजबूती के साथ, उसे ललकारते हैं और अपने कहते हैं कि जब तक मैं ज़िंदा हूँ तब तक तुम्हें इसको ले जाने नहीं दूँगा मैं।
फिर भी हाँ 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 हाँ।
राम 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 आ राम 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 राम।
जटायु, तात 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 तात, आपकी यह दशा कैसे हो गई? किस पापी ने आप पर आघात किया है?
तुम तुम आ गए राम। मैं मैं तुम्हारी ही प्रतीक्षा में प्राणों को रोके हुए था राम। मैं मैं तुम्हें सीता का पता बताना चाहता था।
सीता? सीता का पता? कहाँ है सीता?
वो वो उसे उसे ले गया है।
सीता को ले गया? आपने सीता को देखा है?
पुत्र, मैं बहुत बहुत लज्जित हूँ कि सीता को उसके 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 हाथों से छुड़ा ना सका राम।
आप किसके हाथों से उसे नहीं छुड़ा सके? कौन ले गया है उसे?
उसे पापी रावण अपने विमान में बिठाकर आकाश मार्ग से ले गया है राम।
आकाश मार्ग से?
हाँ हाँ
रावण?
हाँ हाँ। राक्षसों का राजा रावण उसे उठाकर ले गया है। वो बेचारी चारों ओर सहायता के लिए पुकार रही थी। मैंने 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 रावण को रोकना चाहा। उससे उससे युद्ध भी किया, परंतु उसने अपनी चंद्रहास खड़क से मेरा मेरा पर काट दिया।
तो इतना जो भाव है कि जब भी हम किसी अपने से निर्बल को देखें, उसकी रक्षा के लिए अपने प्राण तक दे देना, ये जो भाव है, जटायु उपेक्षित पात्र है मुझे लगता है, उसकी चर्चा कम होती
हम्म हम्म। हाँ हाँ।
बिल्कुल कम होती
है।
कम होती है हाँ।
बहुत
तो वो पात्र भी हमारे सामने एक आदर्श लेके आते हैं कि भले ही हमारे अंदर उस समय उतनी क्षमता ना हो, लेकिन हमें अपनी पूरी ताकत से उन आक्रांताओं का, उन गलत लोगों का मुकाबला करना चाहिए।
हाँ। हाँ। हाँ हाँ।
ये भाव भी हमें इसी कथा से मिलता है। तो भक्त की कितनी शक्ति है और दूसरी ओर प्रभु राम की कितनी मर्यादा है।
हम्म हम्म।
ये जो ऊंच नीच के भेद हमने बनाए, हमने जाति जाति के भेद बना दिए, और ये जो चीज़ें हैं उनको भेदभाव को मिटाने का भी संदेश यहीं से आ रहा है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म
तो इस प्रकार के संदेश इसमें भरे पड़े हैं, चाहे हम भील जातियों के साथ मिलन की बात करें, अभी हमने बातें की हैं इस तरह की, तो अनेक ऐसे प्रसंग हैं जिसमें ये इस तरह की चीज़ें दिखाई देती।
हम्म हम्म।
त्रिजटा का पात्र मुझे भी याद आ रहा है।
हाँ कितना सुसंस्कृत पास था है ना पात्र था वह हाँ।
आप देखिए कि हाँ देखिए त्रिजटा कहने को तो एक रा, राक्षस कुल में रह रही है, फिर वो वहाँ पर एक तरह से कहिए कि रक्षक के रूप में ही है, बहुत पढ़ी लिखी भी नहीं मान सकते उनको कि बहुत विदुषी नहीं होंगी, लेकिन जो बातें वे सीता को समझाती हैं वहाँ पर, जिस तरह से उनका ढांढस बंधाती हैं, वह भी एक अनुपम उदाहरण है।
हाँ हाँ हाँ। हाँ। बिल्कुल उसने उसने जो धर्म है ना वो एक सैनिक का भी निभाया और उसने एक शरणागत के साथ कैसा व्यवहार करना चाहिए वो धर्म भी निभाया उसने।
हाँ भाई कैसा बहुत बहुत धर्म भी निभाया। हाँ
बेटी माना है।
हाँ बेटी माना।
बेटी माना है उसको, पूरे उस उन परिस्थितियों में उसको संबल दिया है कि तुम्हें घबराना नहीं है, विषम परिस्थितियों में भी है।
माँ रिश्ता निभाया। जी, विषम परिस्थिति में।
तो ऐसे ऐसे पात्र भी यहाँ पर इस कथा में हैं। तो इतने प्रसंग, इतने पात्र हैं जो जहाँ भी हम किसी पात्र को जाते हैं, थोड़ा सा भी ध्यान से देखते हैं तो उसके अंदर से ऐसे प्रसंग निकलते चले आते हैं जो हमें कहीं ना कहीं प्रेरणा देते हैं कि हम किसी भी रूप में क्यों ना हो, छोटे से छोटे काम को क्यों ना हमें सौंपा गया हो, हम वहाँ भी अपना महत्व, अपना ज़िम्मेदारी, अपना भाव निभा सकते हैं।
हम्म। डॉक्टर लोहानी, इसमें जहाँ तक माता पिता के बारे में बात करी गई है, वो दशरथ और राम की बात तो है, लेकिन इस भावना को प्रबल करने के लिए श्रवण कुमार का भी एक बहुत उदाहरण दिया करते हैं।
जी। जी।
अक्सर लोग ये उदाहरण दिया करते हैं कि भाई बेटा हो तो श्रवण कुमार
श्रवण
आज भी कहते हैं।
जैसा हो, है ना?
श्रवण कुमार या महत्वपूर्ण चरित्र हैं। नाना पुराण निगमागम सम्मत यत रामायणे अधितम किंचितो अपि।
गांधी जी का मुझे स्मरण आ गया कि उन्होंने भी अपनी आत्मकथा में लिखा है कि श्रवण कुमार का मैंने नाटक देखा बचपन में और वो नाटक मेरे मन मस्तिष्क पर ऐसा छा गया कि उनको भी पूरा जीवन अपने माता पिता के प्रति वो भाव जागे।
जी। हाँ, श्रवण कुमार के, हाँ, यस। जी जी। बताइए कितना प्रभाव। हाँ।
तो ये कथा बचपन से ही जब सुनते हैं, रामलीला में देखते हैं तो संस्कार रूप में बैठ जाती है।
जी। हाँ हाँ।
इसीलिए आज भी ये कथा जो है बहुत ही महत्वपूर्ण है।
डॉक्टर देवकीनंदन शर्मा जी से मैं जानना चाहता हूँ कि अब इस राम कथा से जो मानवीय मूल्य निकले हैं वो युवाओं तक कैसे पहुंचे?
युवाओं के लिए तो इसकी सबसे ज़्यादा आवश्यकता है आज।
जी जी जी।
युवा पीढ़ी पर जो एक प्रकार से आरोप लगाया जाता है या कहा जाता है उसके बारे में कि वो गंभीर नहीं है, अपने कर्तव्यों से विमुख है। यदि देखा जाए तो रामकथा का हर प्रसंग उसके लिए बहुत बड़ा एक मतलब हमारे सामने आदर्श है, एक एक उदाहरण है और इसके माध्यम से हमारी युवा पीढ़ी अपनी कर्तव्य परायणता, अनुशासन, समर्पणशीलता, ये सारे राम के कथा के जो मतलब मानवीय मूल्य हैं वो उनकी बेहद आवश्यकता है।
हम्म। हम्म हम्म। जी। हम्म। हम्म। हम्म।
हम ज्ञान विज्ञान के अधुनातन आयामों को छुएं, लेकिन अपनी इस विरासत को भी विस्मृत ना करें।
हम्म। डॉक्टर लोहानी, अंत में मैं आपसे बस यही पूछना चाहता हूँ कि जहाँ तक पात्रों की बात है वहाँ तक तो मानवीय मूल्य ठीक है, लेकिन बहुत सारे ऐसी भावनाएं हैं जो इसमें समाहित हैं, जैसे प्रेम है, जैसे घृणा है, वो मंथरा वाला जो है प्रसंग, या बहुत सारी ऐसी स्थितियां हैं कि राम वन जा रहे हैं, सीता के पैर में कांटे लगे हुए हैं और वो राम निकाल रहे हैं एक एक कांटा निकालते समय, वो जो भाव हैं।
जी। हम्म। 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 देखिए, रामकथा में जितने भी पात्र हैं वे मानव जीवन को जीने वाले और मानव जीवन को सुगम बनाने वाली कथाओं को से जुड़े हुए हैं।
जी।
तो इसलिए जब हम अलग-अलग प्रेरक कथाओं को सुनते हैं, उनके जीवन संदर्भों को सुनते देखते हैं, तो उनसे हमें यही संदेश मिलता है कि अगर हमारे जीवन में कभी ऐसा समय आए, कभी ऐसी स्थिति आए, तो हम रामकथा से कोई सबक लें और उसके माध्यम से अपने जीवन को आसान बनाएं।
हाँ जय जय दीन दयाल।
जय जय दीन दयाल जय जय दीन।
आप कुछ कहना चाह रहे थे?
मैं इसी इसी संदर्भ में हाँ जो हम विश्वव्यापकता की बात करते हैं ना तो आपको मालूम है कि मॉरिशस में बहुत से भारतीयों को जहाज़ों में लेकर जाया गया था और बहुत से सपने दिखाकर अलग प्रसंग है और वहाँ जाकर के उनका जीवन कितना कष्टकारी हुआ।
हाँ हाँ हाँ। हम्म हम्म हम्म।
तब वहाँ उनका संबल कौन था? किसके सहारे उन्होंने उन कष्टों को सहा? राम कथा के सहारे।
जी बिल्कुल सही कहा आपने।
वे अपने साथ कुछ नहीं ले जा पाए तो ये रामचरित मानस को पोथी को बाँध करके ले गए और उसी को पढ़ करके कहते थे कि जब हमारी सीता मैया इतने कष्ट सह सकती है तो हम क्यों नहीं सह सकते?
हाँ।
हमारे आदर्श राम प्रभु सह सकते हैं, वन में जा सकते हैं तो हम यहाँ कैसे नहीं सह सकते? तो वो उनका संबल बन गए, हनुमान जी उनके लिए आदर्श हो गए। तो वहाँ भी उनको राम कथा ने ही उनको उन संघर्षों का संबल दिया, उनको संघर्षों का मुकाबला करने का औचित्य दिया।
संबल दिया। हाँ।
तो इस प्रकार
मुझे लगता है कि राम कथा पर ये बहुत ही सार्थक चर्चा हुई है।
कथा सुंदर करतारी संशय विह उड़ावन हरी।
राम कथा के जो मानवीय पक्ष हैं वो आगे इसी तरह से चलते रहेंगे
चलते रहेंगे।
बिल्कुल।
और लोग अपनाते रहेंगे और उन पर अमल करते रहेंगे। धन्यवाद।
रामकथा में मानवीय मूल्य, अभी आप ये चर्चा सुन रहे थे। प्रतिभागी थे चौधरी चरण सिंह विश्वविद्यालय मेरठ में हिंदी विभाग के अध्यक्ष प्रोफेसर नवीन चंद्र लोहानी, दिल्ली विश्वविद्यालय के श्रीराम कॉलेज ऑफ कॉमर्स में हिंदी के विभागाध्यक्ष प्रोफेसर रवि शर्मा मधुप और पूर्व प्राचार्य और संस्कृतविद डॉक्टर देवकी नंदन शर्मा। चर्चा का संचालन कर रहे थे हिंदी अकादमी दिल्ली के उप सचिव श्री ऋषि कुमार शर्मा। कार्यक्रम के प्रस्तुतकर्ता थे राम अवतार बैरवा। ये कार्यक्रम आकाशवाणी के दिल्ली केंद्र से प्रसारित किया गया।